दोस्तों, प्रयागराज, जिसे उत्तर प्रदेश के सबसे विकसित शहरों में से एक माना जाता है, इस शहर को उत्तर प्रदेश की न्यायिक राजधानी के नाम से भी जाना जाता है। यही नहीं, इस शहर को प्रधानमंत्रियों का शहर भी कहा जाता है, क्योंकि इस शहर ने भारत को 7 प्रधानमंत्री दिए हैं। दोस्तों, प्रयागराज भारत का एकमात्र ऐसा भी शहर है जिसको सन 1858 में सिर्फ एक दिन के लिए भारत की राजधानी भी बनाया गया था। पवित्र गंगा नदी के संगम पर बसा प्रयागराज अपने कुंभ मेले की वजह से पूरी दुनिया में जाना जाता है। दोस्तों, वैसे प्रयागराज में तांगा और तांगों की दौड़ से कौन वाकिफ नहीं होगा। यहाँ की सबसे मशहूर और शाही सवारी तांगा का सफर न जाने कितने दौर से गुजरता हुआ अब आधुनिक मेट्रो तक आ गया है। जी हाँ दोस्तों, प्रयागराज में मेट्रो चलने का ख्वाब अब जल्दी ही हकीकत में बदलने जा रहा है, क्योंकि अब उत्तर प्रदेश सरकार ने इस प्रयागराज को और विकसित करने की जिम्मेदारी अपने कंधों पर ले ली है। इसी को लेकर अब उत्तर प्रदेश सरकार प्रयागराज में मेट्रो लाइट चलाने जा रही है, जिसकी बात आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। वैसे दोस्तों, आपने तांगा का सफर कितनी बार किया है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। स्वागत है आपका the take auto की एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। दोस्तों, प्रयागराज मेट्रो जो एक प्रस्थापित लाइट मेट्रो योजना है, उत्तर प्रदेश के जिले प्रयागराज में मेट्रो ट्रेन दौड़ाने की कवायद एक बार फिर तेज हो गई है। शासन स्तर से इसके लिए विस्तृत प्रस्ताव DPR तैयार किया जा रहा है। विकास कार्यों एवं आवासीय योजनाओं की समीक्षा बैठक में कैबिनेट मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह ने इस पर विस्तार से चर्चा की। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी जिले भर के विकास के लिए उच्च अधिकारियों व जनप्रतिनिधियों को निर्देश जारी किए हैं। वैसे आप भी अपने आप से इतनी चर्चा ना करिए और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, प्रयागराज मेट्रो को 2 लाइन में बनाया जा रहा है, जिसकी पहली लाइन मनौरी से त्रिवेणीपुरम तक होगी, जिसके बीच करीब 20 स्टेशन बनाए जाएंगे, और वहीं दूसरी लाइन जलालापुर में शांतिपुरम से करछना तक होगी, जिसके बीच करीब 19 स्टेशन बनाए जाएंगे। यानी कि इस पूरे प्रोजेक्ट में कुल 39 स्टेशन बनाए जाएंगे। वहीं इस प्रोजेक्ट को बनाने में लगभग 8000 करोड़ रुपए का खर्चा आने का अनुमान है। दोस्तों, इस शहर में पहले मेट्रो चलने का प्रस्ताव रखा गया था, जिसमें बमरोली से झुंसी अंदावा फाफामऊ शांतिपुरम तक करीब 40 किलोमीटर का रूट डिजाइन हुआ था, जिसे दिल्ली की राइट्स कंपनी ने बमरोली से कनिहार के बीच पहला रूट तैयार किया था। 24 किलोमीटर लंबे इस रूट पर 22 स्टेशन बनाने का प्रस्ताव था। प्रपोजल था कि इस रूट पर 3.7 किलोमीटर की अंडरग्राउंड रेल लाइन बनेगी। 19.5 किलोमीटर की लाइन एलिवेटेड रखने का प्रस्ताव था। जिला प्रशासन ने राइट्स कंपनी और अर्बन मास ट्रांसपोर्ट के साथ मिलकर ये भी तय किया था कि हर 1 किलोमीटर पर एक स्टेशन बनाया जाएगा। इसके साथ ही नैनी से फाफामऊ के बीच दूसरा रूट तैयार किया गया था, लेकिन बाद में केंद्र सरकार के द्वारा लाइट मेट्रो नीति 2019 और न्यू मेट्रो नीति 2020 लाई गई। दोस्तों, उस समय के सर्वे के मुताबिक प्रयागराज शहर में हर घंटे 15,000 यात्री यात्रा करते थे, जबकि किसी शहर में मेट्रो चलाने के लिए उस शहर के हर घंटे 40,000 यात्रियों का यात्रा करना जरूरी है, जिसको देखते हुए मेट्रो के बाद लाइट मेट्रो का कॉन्सेप्ट लाया गया। दोस्तों, लाइट मेट्रो आने से प्रयागराज में मेट्रो का खर्चा भी आधा हो गया है। दोस्तों, वैसे इस प्रोजेक्ट में बात सिर्फ पैसों की ही नहीं, क्योंकि पिछले 6 सालों से इस प्रोजेक्ट की फाइल सिर्फ टेबलों पर ही घूम रही है और हर बार प्लानिंग चेंज होती रहती है। लेकिन अब खुशी की बात यह है कि अब इस मेट्रो लाइट का काम बहुत तेजी से हो रहा है। अब आपने इतनी वीडियो देख ही ली है तो इसी तेजी के साथ जल्दी से वीडियो को लाइक भी कर दो। दोस्तों, इसके लिए feasibility report, route plan, DPR आदि करने का जिम्मा PDA यानी कि प्रयागराज डेवलपमेंट अथॉरिटी को दिया गया है। दोस्तों, इस मेट्रो लाइट में 6 कोच होंगे, जिसको 2025 तक पूरा कर लिया जाएगा। दोस्तों, इस मेट्रो लाइट के बन जाने के बाद यात्रियों को जाम का सामना बिल्कुल भी नहीं करना पड़ेगा और साथ ही साथ मेट्रो लाइट के बन जाने के बाद प्रयागराज को काफी हद तक प्रदूषण से भी मुक्ति मिल जाएगी।